और धैर्य के पापा पहुँच गए अपनी नानी के यहाँ।
दोस्तों, आप लोगों ने सुना ना कि धैर्य की माँ नेहा कितना धीरे धीरे बोल रही है। क्या है कि नानी के गाँव जाने से पहले मैंने नेहा से कहा था कि तुम भी व्लॉग बनाते रहना, लेकिन नेहा ने ऐसे व्लॉग बनाए शर्माते शर्माते कि मुझे शर्म आ रही है बताते बताते। खैर चलिए व्लॉग शुरू करते हैं। शुरू से हम पहुँच गए थे नानी के गाँव। तो दोस्तों 15 तारीख की रात को दो बजे मैं चढ़ा था ट्रेन में और 15 तारीख की सुबह को आठ बजे मैं पहुँच गया अपनी नानी के गाँव। तो जो सामने कमर में हाथ रख के लाल लाल साड़ी पहन के खड़ी है ना, वही है मेरी नानी जो पास के हैंडपंप से नल भरने जा रही थी, <laughs> मतलब कि पानी भरने जा रही थी।
लो हम आ गए। पानी भरे ना जाओ, मैं भरी हूँ पानी।
ओए ओए, पहले ऑटो वाले को पैसे तो दे दे।
रुका, अम्मा भरी हो पानी।
एक बाल्टी लाए आओ और भरा लाई
अब कर यहाँ पकड़े हुआ। तो आ गया हूँ मैं अपने नाना नानी के गांव और ये है तंबाकू मलते मेरे नाना जी।
तो उधर मैं अपनी नानी के प्यारे गांव पहुंचकर नाना जी के पांव पड़ रहा था और इधर नेहा जो अभी अभी थोड़ी देर पहले सो के उठी होगी, आंख मलते मलते दबी आवाज में कुछ कह रही थी।
हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों। आ, अभी मैं सो के उठी हूँ क्योंकि रात में ना वो धैर्य इतना जगाता है कि जल्दी नींद ही नहीं खुलती।
हम्म, अच्छा ट्राई किया, लेकिन ये बताओ कि अब क्या करोगी?
अब नाश्ता करूँगी फिर दवाई गोली खाऊंगी। अभी अभी तो धैर्य सो रहा है।
चलो तो धैर्य यानी कि chhota bheem को सोने दो और मैं नानी नाना के गांव में आया हूं तो जिस काम से आया हूं उस काम को आगे बढ़ाता हूं।
वो है मेरी बुआ और यह है मेरी मौसी, गाय मौसी।
अब क्या है कि नानी के गांव में पहुंचते ही मेरे बचपन के दोस्त तुरंत मिलने आ जाते हैं मुझसे, अपना याराना ही ऐसा है।
और लौंडे हाँ नहीं तो हेलमेट चेकिंग चला थी ना।
ऑटो में।
सागर हनुमान।
अरे खुश रहो बेटा, खूब पढ़ो, इतना पढ़ो कि एक ही क्लास में पढ़ते रहो।
सब मस्त चलता गांव में, कोई ड्रेस नहीं, कोई कुछ नहीं। स्कूल बोल के जा रहा है, पता नहीं कहाँ आया। तो डेढ़ बजे चला था मैं उधर से, सागर से। एक बज के पचपन मिनट की ट्रेन थी, पंद्रह बीस मिनट लेट थी। पाँच घंटे में लगभग पहुंचा दिया, पाँच छः घंटे सतना। अब यहाँ पर कुछ काम है। काम ये है कि यहाँ पर ये गिरेगा संभवतः, और यहाँ पर नाना जी के यहाँ पर दो तीन कमरे बनवाने हैं। तो जो सामान होता है, रेत, गिट्टी, मिट्टी, वो सब गिरवानी है। वो सब करवा के आज कल दिन में रुकूंगा और कल शाम की ट्रेन से मैं निकल जाऊँगा।
पाँच रुपया के कार्ड है, पर्ची कटा के सरकारी से दवाई कराया है। पाँच पाँच रुपया की।
तो क्या है कि मैंने ऑटो वाले को चार सौ रुपये दिए, सतना से लेके यहाँ तक चार सौ रुपये लिया उसने। मैंने ऐसे मतलब लपेट के दिए थे ऑटो वाले को, फिर भी नानी ने गिन लिया कि चार सौ रुपये। <laughs> <laughs> इतना पैसा एक एक रुपया मतलब दूर से ही पहचान लेते कि इतना खर्चा हुआ है।
क्या रहोगे वो बता बता वीडियो में सबसे।
अब क्या है कि अभी नानी ने मुझे कहा था कि मंजन वंजन कर लो, फिर मैं तुम्हें चाय बना के दे देती हूँ। तो मैं मंजन वंजन तो कर लिया, लेकिन गांव की एक मामी है, वो आ गई, निकल रही थी, गोबर वोबर उनके सर पे था, अभी भी खड़ी हैं। तो बस गांव की बात छिड़ गई। गांव में यही होता है, एक कोई बात छिड़ जाए किसी के भी घर के सामने से निकलते हुए, तो बस वहीं आधे घंटे एक घंटे के लिए ब्रेक हो जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, अभी बात चल रही है, चलती रहेगी। अपने सर में गोबर लेंगे। तो 20 मिनट से बिल्कुल इसी तरह खड़ी हैं अपने सर पे वो लिए हुए। मेरी नानी नीचे बैठी है, उनके बगल में लौकी रखी हुई है। अब इसी तरह चर्चा चलती रहेगी, मैं ऐसे सोचता रहूँगा कब मिलेगी चाय। और एक लड़का है जिसका नाम है सत्यम, पड़ोस में रहता है। अभी देखो अपना चेहरा छुपा रहा है।
अरे चेहरा।
और पढ़ता है ये बारहवीं, मतलब अब मेरे बराबर हो गया ये। हम दोनों अब इस साल के बाद बराबर बराबर हो जाएंगे, एकदम एक जैसे। क्यों? क्योंकि मैंने भी पढ़ाई केवल बारहवीं तक ही की है। और ये लड़के आए हुए हैं माठा लेने के लिए, है ना माठा, मतलब है ना बच्चों।
एक मिनट में आया मैं।
तो हमारे यहाँ फ्री में माठा दिया जाता है पूरे गांव वालों को। अभी यही माठा आप लोग शहर में लेंगे तो बीस रुपये लीटर मिलता है।
बीस रुपया लीटर मिला था। जानते हैं तो और कितने की होगी। पैसा ले आया है अब।
गांव में तो अगर माठा के पैसे कोई मांगने भी लगे ना तो भी लोग माठा नहीं लेंगे, जबरदस्ती में लेके आएंगे फ्री में। और ये घर की लौकी है, देख के ही लग रही है मुझे। हम्म, और फाइनली अम्मा की चाय बन गई है मेरी नानी की, ये देखिए। वैसे बहुत पहले बन जाती है, लेकिन क्या है कि कोई भी आ जाता है गांव का आदमी तो गप्पे तो लगनी ही, तो बीस मिनट तो उसमें लग ही गए। तो चाय लेके मैं बाहर आ गया हूँ, और ये जो फेवरेट कुर्सी नाना की जो बैठका है, इसमें बैठते हैं नाना, इसी में बैठ के घास वास काटते, बाकी सब चीज़ें करते हैं। जब कुछ नहीं करते तो इसमें बैठ के ही बैठे रहते हैं। तो आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, एक मिनट जेब से निकाल लूँ, ये दिख रहा है ना, तो ये मेरा एयरपॉड है। अब मैं अपने नाना का एयरपॉड दिखाता हूँ, वो भी एप्पल कंपनी जैसा ही है, एकदम एडवांस लेवल का। और <laughs> ये मेरे नाना का एयरपॉड है, बस अंतर इतना है कि उसमें से गाना सुन सकते हैं, इसमें चूना है और चूना चुन सकते, चूना तंबाकू वो खाते रहते हैं। तो ये दो एयरपॉड हैं, एक विदेशी है एक देसी है।
उठा था, उठा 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 उठा
तो इधर मैं आप लोग को अपनी नानी का गाँव दिखा रहा था, नाना का एयरपोर्ट दिखा रहा था। दूसरी तरफ़ मेरी मम्मी chhota bheem को मालिश करने के बाद उठने के लिए प्रेरित कर रही थी, लेकिन जब वो उठने के लिए प्रेरित नहीं हुआ तो उसको बॉल के जैसे उचकाने लगी। खैर तो दोपहर के समय मैं अपने नाना के गाँव से नाना को लेकर पहुँच गया। वहाँ से पास पड़ने वाले एक छोटे से बाज़ार जिसका नाम है कुलगढ़ी। यहाँ से हमको तय करनी थी ईंटें।
देवर देवर तो मैं अपने बाबा के साथ यानी बाबू के साथ यानी नाना के साथ आ गया हूँ उस जगह पे जहाँ से हम लोग को ईंटें लेने हैं। तो एक ईंटों को भट्टा वो रखा हुआ है और बाकी सब ईंटों को भट्टे इधर रखे हुए हैं पिरामिड की तरह, मिस्र के पिरामिड के जैसे आप लोगों ने देखा होगा। तो अभी नाना जा रहे हैं बात करने, क्या कैसे आए। यहाँ से ईंटें तय करेंगे, वापस घर लौटेंगे, फिर जाना है सतना, वहाँ से लेने ही लोहा, पाँच छः टन लोहा शायद नाना बोल रहे थे, पाँच छः टन। <laughs> और एक मज़े की बात बताऊँ, इस रास्ते से सीधे चले जाओ ना ऐसे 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 तो मेरा ससुराल पड़ता है। अगर मैं यहाँ पर रोड में खड़ा रहूँ बीस तीस मिनट तो एक आध दो आदमी तो निकलेंगे जो बोल देंगे अरे जीजा जी यहाँ पर ईंटों को भट्टा खोल लिया क्या। अभी नाना एक ईंट लेके जा रहे हैं बगल वाले भट्टे से, ईंट के भट्टे से। इस भट्टे की ईंट से उसका कंपैरिजन करने। क्या है कि जिसने हमको इस वाले भट्टे में भेज, भेजा है वो बोल रहे थे कि तीन इंच की ईंटें हैं, और जहाँ से हम अभी एक ईंट लेके आ रहे हैं वो बोल रहे हैं पौने तीन इंच की हमारी भी है और उनकी भी है, बड़ी नहीं है। तो कंपैरिजन करने जा रहे हैं। अरे यार यहाँ तो लगता है ट्रेनिंग लेके आना पड़ेगा। दो गार्ड खड़े हुए हैं नाना के सामने, आप लोग देख सकते हैं बस।
एक
तो कंपैरिजन में वो वाला ईंट का भट्टा जीत गया है जहाँ से हम लोग ईंट लेके आए थे। अब वहीं से तय वय कर लेंगे, अब वापस लौटेंगे। तो घर लौट कर आ गए हैं वापस, सब कुछ तय हो गया, ईंट वींट भी तय हो गई, हो गई, गिट्टी विट्टी, रेता वेता, लोहा वोहा सब कुछ तय हो गया। अब बस कल वो सामान गिर जाएगा, आ जाएगा यहाँ पर, और जब भी काम शुरू होगा तो होगा। अब कल तो मुझे निकलना है। अब क्या है कि अभी तक मेरे साथ एक दो तीन, तीन लोग थे जाने के लिए सागर। दो जीजा की तरफ से थे, जीजा के गांव से, मतलब जीजा के बहन की ससुराल के पक्ष से थे, और एक मेरी दादी और एक मेरे ससुर जी भी चल रहे हैं। तो टोटल चार लोग हो गए हैं। चार लोगों को लेकर मैं जा रहा हूँ। सबको दर्शन कराऊंगा देव के, देवता के, धैर्य के, chhota bheem के, उसी के लिए तो जा रहे हैं। साहब हैं वो फ्रॉड करने की कोशिश कर रहे हैं, अम्मा बाबू को बोल रहे हैं राशन कार्ड का नंबर बता दो आपको इतना पैसा मिलेगा, मतलब वो ओटीपी बता दो आपको राशन कार्ड में ये सब मिलेगा।
हेलो।
मिला सर।
पुराना वाला। एक बार फिर से भेजना यार, पुराना वाला में तो दो दो मैसेज पड़े हैं, समझ में नहीं आ रहा कौन सा है। भाई भाई
जी सर।
ए, मैं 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 समझ नहीं पा रहा हूँ, मैं नाना से बात कराता हूँ तुम्हारी, ठीक है?
देखिए अभी तुरंत मिला तुरंत मैसेज मिला?
मैसेज मैसेज मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, मैं अपने नाना से बात कराता हूँ, ठीक है? हेलो, मैं नाना से बात कराता हूँ, ठीक है?
जी सर जी। ठीक है ठीक है लाइन पर रह करके चेक कीजिए।
हाँ मैं नाना से बोलता हूँ, नाना बात करेंगे अब, ठीक है तुमसे?
अभी नाना बात करेगा या मामा बात करेगा सर कोई दिक्कत नहीं अभी लाइन पर रह करके उसको फ़ोन दीजिए।
हाँ नाना बात करेंगे अब।
अच्छा है चल बता। बता किससे बात करनी है क्या चाहिए तुझको बता। बता क्या ओटीपी चाहिए क्या देना है तुझे मुझे। नाना बात कर रहा हूँ मैं। अरे बता बोलता क्यों नहीं है तेरी बोलती क्यों बंद हो गई रे? राशन कार्ड में तुझे तू मुझे अच्छा अच्छा अनाज देगा उल्लू समझ के रखा है। साइबर सेल में काम करता हूँ मैं। समझ रहा है?
हेलो।
अरे हेलो हेलो क्या कर रहा है? बता क्या चाहिए तुझको?
तो नानी को उल्लू बना रहा था और मेरी नानी बेचारी उल्लू बन भी जाती। हम्म? अम्मा को पता नहीं था, अम्मा बेचारी उम्मीद में कि हाँ राशन कार्ड में इतना फ़ायदा मिल जाएगा, अनाज अनाज मिल जाएगी। अम्मा उसको सब बताने लगी, बेटा हमारे अनाज नहीं मिलता, इतना ही मिलता, हमारे घर में इतने लोग हैं।
चावल बताए चावल मिला था गेहूँ कहीं शक्कर है तेल है चने की दाल है मिलती है मकान नहीं मिले साहब।
तो नानी ने ये सब बोला कि चने की दाल वगैरह, तो लालच आ गया नानी को, चने की दाल। अब कोई बड़ा आदमी होता तो वहाँ पे कोई समझ जाता कि कुछ और बोलना, उल्लू बनाने के लिए उसको कुछ और बोलता, बोलता मारुति कार मिलेगी, स्विफ्ट मिलेगी। अब समझ गया वो, उसको नंबर वंबर पता होगा तो नानी को बोला कि चने की दाल मिलेगी। बस नानी के लिए तो चने की दाल स्विफ्ट कार ही है। <laughs> तो बस नानी ने बोला लो बात कर बेटा, बात कर, जल्दी से नंबर बता, जल्दी से चने की दाल मंगवा।
भाई पैसा ढूंढी सोई।
तो नानी अभी रोटी बना रही हैं, अभी उनके पापड़ बन जाते हैं।
<laughs>
एक सेकेंड।
गुड आफ्टरनून.
बस बस दोस्तों, इससे ज़्यादा सहन नहीं करवाऊँगा मैं आपको। क्या है कि नेहा ने पहली या दूसरी बार ही व्लॉग बनाया है, इसलिए उसको सही से बोलते बन नहीं रहा है। हाँ तो दोपहर के समय हो रहा था, उसकी एक प्लेट में दो रोटी और एक कटोरी दाल रखी हुई है, उसके खाने का समय हो रहा है।
और भाभी जी के चेहरे का हाल देखकर आप लोग समझ सकते हैं कि उनका दर्द कितना ज़्यादा है।
खैर chhota bheem वैसे तो दिन भर सोता रहता है, लेकिन कभी-कभी वो शुभ मुहूर्त आता है जब chhota bheem अपनी आंख खोलता है और सबको दर्शन देता है, सबके दर्शन लेता है।
ये अभी तो एक छोटे से भीम की बात चल रही थी, ये इतने सारे छोटे बड़े भीम किधर से आ गए?
ये बच्चे बच्चे नहीं हैं, स्मगलर्स हैं, छोटे स्मगलर्स जो किसी के खेत से मिट्टी ले जा रहे हैं।
डर रहे हैं।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, हो गई है सुबह।
दोस्तों ये मोहतरमा जिस गुड मॉर्निंग की बात कर रही है ना, वो 16 अक्टूबर की सुबह की गुड मॉर्निंग है और ये वही गुड मॉर्निंग है जिस दिन शाम को मैं बाकी सबको लेके वापस अपने घर सागर लौट कर आऊंगा।
आज रात में आएंगे। ये है मेरी चाय, ये है मेरा नाश्ता।
और ये है वो घर का सामान जिसको घर से बाहर निकालकर घर के अंदर पुताई करना शुरू किया गया था।
अब धैर्य के पापा आएंगे रात में दो तीन बजे। कुछ रिश्तेदार भी आने वाले हैं।
हेलो दोस्तों, तो आज नानी के यहाँ पे मेरा ये दूसरा दिन है। नानी झाड़ू लगा रही थी अभी थोड़ी देर पहले। तो कल जो गिट्टी विट्टी रेता वेता का सौदा किया था हम लोगों ने, उसमें से रेत और कुछ चीप और एक बंदर घर आ गया है। अभी क्या है कि खाना वाना खा के दोपहर का समय हो रहा है, मुझे जाना है अपने दादी के गांव पे, वहाँ से दादी को लाना है, यहाँ पर रखना है। उसके बाद शाम को ऑटो बुक करूँगा और शाम की ट्रेन है, रात की ट्रेन है दस बजे। कम से कम चार लोग हैं जिनको मुझे लेके जाना है वापस सागर, दर्शन कराने chhota bheem के। तो अभी खाना खा लेता हूँ मैं, उसके बाद निकलूँगा बिना नहाए दादी के गांव पे।
दूसरी तरफ सागर में घर की पुताई चालू हो चुकी थी, लेकिन उधर दादी के गांव में जब मैं गया दादी को लेने के लिए तो उन्होंने चलने से मना कर दिया क्योंकि उनकी हल्की फुल्की तबीयत खराब थी। इसलिए मैं बाकी तीनों लोगों को लेकर सतना रेलवे स्टेशन में रात के आठ से साढ़े आठ के बीच में पहुंच गया ट्रेन पकड़ने के लिए।
तो नानी के गांव से मैं आ गया हूँ अपने गांव वापस। आप लोगों ने देखा होगा पैदल चल के आए मुकरुनी स्टेशन से। क्या है कि गाड़ी पाँच घंटा लेट थी। पता नहीं पिछले कुछ दिनों से जिन तीन गाड़ियों में से मेरा संबंध जुड़ा, मतलब किसी को छोड़ने गया, चढ़ाने गया, हर गाड़ी कम से कम चार से पाँच घंटा लेट हुई, जिसमें मैं खुद चढ़ के आया हूँ आज। वो खुद पहुँचने में पाँच घंटे चार घंटे लेट थी। दो बजे पहुँचना था सागर और पहुँची है सुबह के लगभग पौने छः बजे। वैसे अच्छी बात हुई, रात को सो लिया, नहीं तो यहाँ पर आधी रात को पहुँचते। ये लोग ऐसे डले रहते सोते सोते, तो इनको फिर उठाना धरना पड़ता है। और ये तो रात को सोते ही नहीं है। क्या सोच रहे हो? हम्म, घर में पुताई लगी है। हाँ पुताई करवाओ, चलो तुम्हारे हाथ में देते हैं एक ब्रश। <laughs> अरे हाँ बोलता है। <laughs>